सिया राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोरी जुग पानी, प्रेविद्यार्थियों नमस्कार, मैं हूँ विवेक और इस संदेश के जरीए इस सेशन में आपके समक्ष उपस्थित हूँ यह हम सब के लिए गर्व का और भावुक होने का क्षण है कि करीब पाँच शताबदियों के पश्चात ऐसा गौरव में क्षण आया है, जहां भगवान श्री राम के भव्य मंदिर में राम लला का प्राण प्रतिस्था समारोह आयोजित हो रहा है लेकिने के विद्यार्थी के रूप में हमें इस क्षण में कुछ ऐसी चीजें सीखनी चाहिए भगवान श्री राम के चरित्र से उनके संगर्ष से जो हमें हमारे लक्ष को प्राप्त करने में न सिर्फ मदद करे बलकि जीवन में भी एक स्ट्रेस्ट व्यक्ती बनने की प जहानी हो सकता है आपने सुनी हो हो सकता है ना भी सुनी हो ध्यान से सुनिएगा राम और रावन के बीच में लंका में जो युद्ध हुआ वो समाप्त हो चुका था रावन की मृद्यों होने ही वाली थी तो रावन ने हाथ जोड़कर भगवान श्री राम से कहा कि मैं आपसे ज्यादा, भगवान श्रीव की मेरी भक्ती आपसे ज्यादा, मेरी सेना में सैनिकों की संख्या आपसे ज्यादा, मेरी सैना के सैनिकों की ताकत आपसे ज्यादा, यहां तक की मेरा ग्यान आपसे ज्यादा, फिर भी आप क्यों जीते और मैं क्यों हरा। अगवान श्री राम मुस्कुराकर प्रत्युत्तर में कहते हैं हे रावन मेरी जीत का कारण है मेरा चरित्र मेरा करेक्टर और ये बात आपको सीखनी होगी आने वाले तीन सवा तीन महीनों के लिए यदि आप भी अपने सर पर जीत का ताज पहनना चाहते हैं तो स्मर्ण रखिएगा आपका चरित्र एक डॉक्टर जैसा होना चाहिए आपका कैरेक्टर ऐसा होना चाहिए वो कैरेक्टर जो औरों के लिए इंस्पिरेशन बने वो कैरेक्टर जिसमें अनुशासन हो जिसमें डिसिप्लिन हो क्योंकि याद रखना मैंने पहले भी ये बात कही है कि टैलेंट जहां पर कमजोर पड़ता है हाड़ वर्क वहाँ पर विजय दिलाता है भगवान श्री राम के चरत्र से उनके संघर्ष से उनकी जीवन यात्रा से पाँच ऐसी सीख हैं जो मैं आपको इस ओडियो संदेश के जरिये देने जा रहा है पहली त्याग याद रखिएगा भगवान श्री राम के कैरेक्टर की सबसे बड़ी खुबी थी त्याग चौदर वर्ष का त्याग था वनवास था चौदर वर्ष का और उसकी परणती किस रूप में होती हैं तीनों लोकों में मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान श्री राम के नाम से पूजे जाते हैं आप भी एक वनवास ही जी रहे हैं और आपका वनवास अब करीब जीन सवा तीन महीनों का बचा है तो याद रखिएगा आपके वनवास की परणती भी किस रूप में होगी कि इस आज के युग में जिस व्यक्ति को भगवान का दर्जा दिया जाता है डॉक्टर वो आप बनेंगे तो जिन्दगी में त्याग को एक्सेप्ट कीजिए दुखी मन से नहीं बलकि प्रफुलता से क्योंकि आज जो त्याग आप जहलेंगे जिसे एक्सेप्ट करेंगे वही amplify होकर return में आपको आपकी जिन्दगी की सबसे बड़ी खुशियां देने वाला है। भगवान श्रीराम से सीखिये राजा बनने जा रहे थे लेकिन क्या सूचना आती है कि आपको तो वनवास दिया गया उनके माथे पर शिकन नहीं आई उन्होंने का okay I'll accept this जब भगवान श्रीराम की धर्मपत्नी मा सीता को रावन हर करके ले गया तो भी उनके चेहरे पर श उस यात्रा में भी व्यवधान आया सामने समंदर है इधर भगवान श्रीराम की सेना है उधर रावन की लंका है उन्होंने इस चैलेंज को भी accept किया जिन्दगी में यदि राम जैसा किरदार बनना चाहते हो यदि सफल होना चाहते हो तो always accept the challenges with a smile on your face यह दूसरी चीज़ है जो आपको उनसे सीखनी चाहिए तीसरी सीख निरंतरता consistency कभी भी एकदम से किया हुआ कोई प्रयास विजय नहीं दिलाता बलकि consistent होकर निरंतरता के साथ आप जब सतत होकर आप जब प्रयास करते हैं तो आप जीतते हैं इसका सबसे बड़ा उदाहरण है लंका जाने के रास्ते में पुल का निर्माण करना सेतू का निर्माण करना एक तरफ लंका थी, एक तरफ सेना थी, बीच में समंदर था, कैसे पार करे, एक एक पत्थर को रख कर सेतू बनाया गया वहाँ सामने आपकी नीट का लक्ष है, इधर आप हैं, ये चीन महीनों का समंदर है, ऐसे मानिये आपको क्या करना है? एक एक टॉपिक का, एक एक कुश्चन का, एक एक टेस्सिरीज के पेपर का सेतू बनाना है और यही कंसिस्टेंसी, यही निरंतरता, यही सतत प्रयास आपको विजय दिलाएगा और आप अपने लक्षय में काम्याग होंगे चौथी चीज जो आपको उनसे सीखनी चाहिए, वो है इम्पॉर्टेंस ओफ एवरीधिंग हम अपनी जिंदगी में, अपने competitive exam की preparation में खुद से ही एक mindset बना लेते हैं वह यह topic तो अच्छे हैं, यह topic important नहीं है चाहे teacher ने कहा हो, चाहे नहीं कहा हो हमने पता नहीं कहां से दुनिया जहान का ग्यान ले लिया और हम अपने हिसाब से एक चीजों को manipulate कर लेते हैं तो याद रखना, ये बात भगवान श्रीडाम से सीखिए रावन की सेना में ज्यादा ताकतवर, ज्यादा शक्तिशाली योद्धा थे भगवान श्रीडाम के पास कौन थे? वानर, भालू, यहीं तो थे जिनको ढंक से लड़ना भी नहीं आता था लेकिन वही unorganized लोगों की सेना रावन की सेना पर विजय प्राप्त करती है क्यों? क्योंकि भगवान श्री राम ने ये बात समझी कि जो भी समक्ष आया है everything is important मुझे ये नहीं सोचना है कि वानर थोड़ी लड़ पाएंगे भालू थोड़ी लड़ पाएंगे आपको भी यहीं चीज सोचनी है अपने इसाब से मत सोची कि ये topic important नहीं है ये concept important नहीं है ये question important नहीं है इस section से question नहीं आता अगर आपने सारी चीजों को उसी challenge के साथ accept किया आप विजय श्री को प्राप्त कर जाएंगे और पांचवी और सबसे महत्वपॉर्ण विपरीत परिस्थितियों में भी आत्म विश्वास नहीं खोना not losing the confidence in the adverse situation अब देखिए चाहे वनवास की घोशना हो चाहे सीता माता का हरण हो गया हो चाहे लक्ष्मन को शक्ती लगने के बाद मूर्चा आ गई हो भगवान श्री राम ने उन विपरीत परिस्थितियों में अपने confidence को नहीं खोया आपके सामने भी ऐसे कई क्षणाय होंगे और आएंगे जहाँ आपको लगेगा कि आपकी महनत का आपको desired result नहीं मिल रहा है आप पूरी रात पढ़कर अगले दिन पेपर देने गए और पहला ही question गलत हो गया तो याद रखिएगा कि यहां का failure is not deciding your failure in that particular examination on the month of May यही सत्य है आपको विपरीत परिस्थितियों में अपने confidence को खोना नहीं है यह पाँच चीजें इसी order में याद रखिएगा मैं फिर से दोहरा रहा हूँ पहला त्याग जो आप कर चुके हैं दूसरा चुनोतियों को accept करना challenges वो topic जो अब तक आपको लगा कि यार इसको तो एक बार भी नहीं पढ़ा हिम्मत ही नहीं होती इसके notes खोलने कि उसी को पढ़िये तीसरा consistency, regularity, निरंतरता चौथा everything is important every bit, every concept, every question is important और पाँचवा confidence को lose नहीं होने देना है क्योंकि यही पाँचों चीजें आपके अंदर उस character का निर्मान करेंगी जो अंतत है आपको विजय श्री दिलाएगा और चिराग भाईया की एक कविता मैंने आपको हर बार सुनाई है मैं फिर सुना रहा हूँ कि त्याग दी हर कामना निश्काम बनने के लिए सारी कामनाओं को त्याग दीजे क्योंकि अभी यही एक कामना है वो सफेद एपरन वो स्थेटेसकोप त्याग दी हर कामना निश्काम बनने के लिए तीन पहरों तक तपा दिन शाम बनने के लिए घर नगर परिवार ममता प्रेम अपना पंदुलार राम ने खोया बहुत श्री राम बनने के लिए याद रखिएगा जब वनवास मिला तो क्या बात हो रही थी कि राजा दश्रत के बेटे को वनवास मिला है और जब बापिस लोटे तो क्या बात हो रही थी मरे आदा पुर्शुत्तम भगवान श्री राम आ रहे हैं आप भी जब अपने घरों से आए होंगे तो लोग बाग यही कह रहे होंगे कि उनकी बिटिया पढ़ने जा रही है उनका बेटा पढ़ने जा रहा है लेकिन याद रखना इसी कर शहर से जब आप वापिस लोटें तो आपके सारे रिलिटिव, सारे दोस्त सारे जान पहचान वाले सारे वेल विशर्स यही कहें कि डॉक्टर साहब आ गए है डॉक्टर साहिब आ गई है इन्ही शुब कामनाओं के साथ भगवान श्री राम आपकी जिंदगी में सफलता प्राप्त करने के लिए नई उर्जा, नई आत्म विश्वास का संचार करें जय सियाराम, जय हनुमान, धन्यवाद